तो आज हम घर पे बनाएंगे DIY hair removal cream, जिसका इस्तेमाल सिर्फ आपको रात को सोने से पहले करना है और कुछ दिन के अंदर आपके चेहरे से जो अनचाहे बाल हैं वो हटने लग जाएंगे। मतलब इस घरेलू क्रीम से आप हमेशा के लिए अनचाहे बालों से छुटकारा पा सकते हैं, वो भी घर बैठे बैठे। और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए जो भी चीज़ें ऐड करेंगे सारी की सारी नेचुरल होंगी, आपकी स्किन के लिए सेफ़ होंगी। तो जिन लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता है कि डेली डेली कुछ बनाकर लगाएँ, तो उनके लिए तो ये जो होममेड क्रीम है बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इसको आपको एक ही बार बना के रख लेना है और काफ़ी समय तक ये ख़राब नहीं होती है। बस रात को सोने से पहले आपको लगाना है, डेली डेली कुछ बना के लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो है ना कितने कमाल की, मतलब नेचुरल तरीके से अगर आप अनचाहे बालों को हटाना चाहते हैं, बहुत सारा सर्च करते रहते हैं कि घरेलू तरीके से कैसे अनचाहे बालों को हटाया जाए। अगर आप क्रीम सर्च करते रहते हैं कि कौन सी क्रीम है जो अनचाहे बालों को हमेशा के लिए हटाती है, तो मैं आपको बोलूँगी एक बार कोई मार्केट वाली क्रीम परचेज़ करने से पहले ये homemade hair removal cream को ट्राई करके ज़रूर देख लेना, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो जो लड़कियाँ Facial Hair को हमेशा के लिए हटाना चाहती हैं लेकिन केमिकल से नहीं, घर पर बनी चीज़ों से, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। लेकिन क्या इस क्रीम को आप स्टोर कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो कितने दिन के लिए कर सकते हैं और कितने दिनों में आपको रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएगा, और इसको कब कब लगाना है, दिन में कितनी बार लगाना है या हफ्ते में कितनी बार लगाना है, तो ये सब तभी पता चलेगा जब आप वीडियो को पूरा एंड तक देखोगे। बिल्कुल कटकटा के वीडियो को नहीं देखना है, पूरा एंड तक ज़रूर से देख लेना ताकि आपको हर चीज़ का पता चल सके। तो अभी जल्दी से स्टार्ट करते हैं, लेट्स गो।
तो इस क्रीम को बनाने के लिए जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट है वो है पपाया, जिसे हम पपीता भी बोलते हैं। आपको कच्चा पपीता लेना है। पपाया में एक पपाइन नाम का एंजाइम होता है जो कि Facial Hair की जड़ों के ऊपर काम करता है। मतलब जो आपके चेहरे के ऊपर बाल हैं, चाहे आपके बॉडी के ऊपर बाल हैं, उनकी जो जड़ों को वीक करने में ये बहुत अच्छे से मदद करता है। जब आपकी बालों की जड़ें ही वीक हो जाएंगी तो डेफिनेटली अगर आप इसको कंटिन्यू यूज़ करते रहेंगे तो मैं सच में कह रही हूँ कि जो आपके बाल हैं वो परमानेंटली रिमूव होने लगेंगे। और सबसे अच्छी बात तो ये है, अगर आपकी बहुत सेंसिटिव स्किन भी है तब भी उनको ये सूट कर जाता है। अगर आप कच्चे पपीते का जूस निकाल लेते हो और उसको ही डायरेक्ट अपने फेस के ऊपर लगा लेते हो, या फिर जहाँ पे आपको Facial Hair की ज़्यादा प्रॉब्लम है वहाँ पे लगा लेते हो, तब भी ये बहुत अच्छे से काम करता है। लेकिन अगर आपके पास डेली डेली इतना टाइम नहीं होता है लगाने का, तो ये क्रीम आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इसमें हम दो तीन चीज़ें और ऐड करेंगे जो कि और भी ज़्यादा दुगना फ़ायदा आपको देंगे, बहुत जल्दी आपके बालों को रिमूव करने में मदद मिलेगी। तो इसके लिए आपको कच्चा पपीता लेना है, उसको आपने धो लेना है। धोने के बाद जब आप इसको काटेंगे तो इसमें जो इसके बीज है वो आपको अलग कर देने हैं। बीजों को निकालने के बाद आपने इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं। इसमें आप छः सात चम्मच के अराउंड पानी आपको ऐड कर लेना है, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। उसके बाद आपने इसको मिक्सी में घुमा लेना है, मतलब मिक्सी में अच्छे से आपने इसको पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं आपको बिल्कुल फाइन पीसना है। तो चलिए अब हम इसकी क्रीम प्रिपेयर करते हैं। तो उसको बनाने के लिए आपको कोई भी कटोरी लेनी है, वो तो आपको चाहिए होगी तभी बनेगी ना क्रीम। उसमें आपने इसका जूस जो है वो डालना है, लेकिन आपने इसको छान लेना है क्योंकि हमें इसका जो गुद्दा नहीं चाहिए, सिर्फ इसका रस ही आपको चाहिए ताकि जो आपकी क्रीम है वो अच्छी कंसिस्टेंसी में बन जाए।
तो फिर आपने इसको छन्नी की मदद से आपको छान लेना है। अभी इसका जूस कितना आपको लेना है, आपने सिर्फ चार से पाँच चम्मच ही इसका जूस लेना है। उसके बाद जो नेक्स्ट आपने इसमें ऐड करना है, जो कि बहुत ही अच्छा होता है Facial Hair को जड़ से हटाने में, मतलब बहुत पुराने समय से इसका यूज़ होता आ रहा है Facial Hair को हमेशा के लिए हटाने के लिए, तो वो है फिटकरी। आपके घर में पड़ी होगी, नहीं पड़ी है तो लोकल मार्केट से ले लेना। तो ये आपको बड़ी ईजिली मार्केट में मिल जाती है, बहुत ही कम प्राइस में मिल जाती है, शायद मेरे को बीस रुपए के अराउंड मिली थी ये। तो फिटकरी के बारे में तो सब जानते होंगे। अगर आप Facial Hair को जड़ से हटाना चाहते हैं, अगर चाहे आपके बॉडी के बाल हैं चाहे फेस के बाल हैं, तो ये बहुत अच्छे से काम करता है। ये भी बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है। इसके लिए आपको फिटकरी लेनी है, फिर आपने उसको थोड़ा सा क्रश कर लेना है। उसके बाद आपने मिक्सी में इसको पीस लेना है, मतलब इसका आपको पाउडर बना लेना है। अगर आपसे इतनी मेहनत नहीं हो रही है तो मार्केट में बना बनाया भी इसका पाउडर मिल जाता है, ऑनलाइन आप परचेज कर सकते हैं या फिर आप लोकल मार्केट से जाके ले सकते हैं, आपको शायद मिल जाएगा, लेकिन ऑनलाइन तो डेफिनेटली आपको मिल जाएगा। तो जो हमने पपीते का रस लिया है उसमें आपने इसका आधा चम्मच इसका इसमें डाल देना है और इनको अच्छे से मिक्स करना करना है ताकि इसमें किसी तरह की कोई लम्स ना रहे, अच्छे से ये मिक्स हो जाए। ये दोनों चीज़ें ही ना अपने आप में इतनी पावरफुल है Facial Hair को जड़ से हटाने में, मतलब कि दोनों जब मिल के आप इसको अपने फेस के ऊपर लगाएंगे तो आप सोच ही सकते हैं कितना अच्छे से ये काम करेंगे, कितने अच्छे से बालों को रिमूव करेंगे। तो फिर इन दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद जो आपको थर्ड ऐड करना है वो है टर्मरिक, मतलब हल्दी। देखिए यहाँ पे आपको वाइल्ड टर्मरिक लेनी है, किचन हल्दी बिल्कुल मत लेना क्योंकि वो फेस के ऊपर कलर ही छोड़ती है। टर्मरिक भी बहुत अच्छे से स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने में मदद करती है। अगर आपको अगर आपके पास वाइल्ड टर्मरिक है तभी आपको लेनी है, नहीं तो किचन हल्दी मत लेना, आप इसको स्किप कर देना। अभी इनकी एक अच्छे से क्रीम बन जाए उसके लिए आपको लेनी है एलोवेरा जेल। आप कोई भी ब्रांड की ले सकते हैं। यहाँ पे आपको एक चम्मच एलोवेरा जेल ऐड कर देनी है। उसके बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब आप इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ना तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी जो क्रीम बन के प्रिपेयर हो जाएगी। लेकिन अगर आपको एलोवेरा थोड़ी कम लग रही है, आपको लग रहा है कि आपका जो अभी क्रीम है वो थोड़ी सी लिक्विड फॉर्म में है, थोड़ी सी ज़्यादा पतली है, तो उसको थोड़ा सा गाढ़ा करने के लिए थोड़ी सी एलोवेरा आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल सी क्रीम बन के रेडी है। इसमें जो भी चीज़ें ऐड की हैं वो सारे Facial Hair को नेचुरल तरीके से जड़ से हटाने में काम करती हैं। बहुत ही अच्छे अच्छी इंग्रेडिएंट है इसमें। अभी आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इसको कितने दिन के लिए स्टोर करना है। आपने सिर्फ इसको एक हफ्ते के लिए स्टोर करना है, वो भी फ्रिज में स्टोर करना है। ठीक है, एक हफ्ते के बाद आप इसको फ्रेश बना लीजिए, ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा। आप इसको फ्रेश बनाकर यूज़ करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी आपको इसको यूज़ कैसे करना है, कब कब आपने इसको लगाना है और कितने दिनों में आपको रिजल्ट दिखना शुरू होगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगी।
तो फिर आपने पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है, स्पेशली आपने इसको रात को सोने से पहले ज़रूर लगाना है, ठीक है। जहाँ जहाँ आपको Facial Hair की ज़्यादा प्रॉब्लम है वहाँ पे आप इसको अच्छे से लगा के इसकी अच्छे से आपको मसाज करनी है। ये आपके बालों की जड़ों को हटाने का काम करती है, बालों की जड़ों को वीक करती है। मतलब वीक, अगर आपके बालों की जड़ें वीक हो जाएंगी तो डेफिनेटली जब आप इस क्रीम का रेगुलर यूज़ करते रहेंगे तो जो बाल है वो परमानेंट रिमूव होते जाएंगे। दस या पंद्रह मिनट के लिए आपने इसको ऐसे ही छोड़ देना है, उसके बाद नॉर्मल पानी के साथ आपने अपने फेस को वॉश कर लेना है। लेकिन इसको लगाने के बाद प्लीज़ आप स्किन को हाइड्रेट ज़रूर कर लेना, कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लेना या फिर एलोवेरा जेल लगा लेना। अभी भी आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि कितने दिनों में इसका जो है वो रिज़ल्ट आपको दिखने लगेगा। कम से कम आपने इसको तीन महीने तक रेगुलर यूज़ करना होगा, तब ही आपको रिज़ल्ट देगा। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको घर बैठे अपने बालों को हटाना है, वो परमानेंटली हटाना है और वो जो है वो आपके दो चार बार लगाने से बाल हट जाएं, ऐसा कभी भी नहीं होता है, ना ही ऐसा होने वाला है। आपने थोड़ा सा पेशेंस रखना है, रेगुलरली इसको यूज़ करना है। तीन से चार महीने अगर आप इसका यूज़ कर लेते हैं तो मैं सच में कह रही हूँ कि बहुत हद तक आपके जो बाल हैं वो जड़ से ही रिमूव हो जाएंगे।
I hope इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि आपको इसको कैसे बनाना है, कैसे लगाना है, कितने कितने दिन स्टोर कर सकते हैं, बल्कि इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो सारी बता दी। लेकिन अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी। और ये तरीका था कि कैसे आप अनचाहे बालों को हमेशा के लिए हटा सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने फेस के, आपके फेस के ऊपर काफ़ी बाल हैं, आप उनको इंस्टेंट रिमूव करना चाहते हैं एक ही बार में, लेकिन कोई नेचुरल तरीके से, तो बहुत ही अच्छी मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर की है। तो उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर से देख लेना कि कैसे आप घर बैठे इंस्टेंट एक ही बार में अनचाहे बालों को हटा सकते हैं। तो I hope AAJ ki VIDEO आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रही होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करते जाना और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अगर अभी तक भी नहीं किया है। तो मैं नेहा मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.